बिजनौर में नो साल के बच्चे को गुलदार ने बनाया अपना निवाला जिसे देख परिवार में मचा कोहरा दरहसला आपको बता दे कि बिजनौर के थाना अफजलकर छेतर के शाहपुर जमाल में नोवर्षे नेतिक पुत्र संजे की गुलदार के हमले से मौत हो गई नेतिक घर से कुछी दूरी पर पेशाप करने गया था तब ही गुलदार ने नोवर्षे नेतिक पर हमला कर दिया गुलदार के हमले के बाद बच्चे को धामपुर ले जाया गया धामपुर ले जाते समय नेतिकी मौत हो गई नेतिकी मौत से परिजिनों में कहरा मच गया आपको बता दे कि धामपुर के आश्रिवाद नर्सिंग होम में बच्चे को लाया गया बच्ची की मौत हो चुकी थी, मौकी पर पहुंची पुलिस की टीम जाश परताल कर रही थी इतने में ही गाउं के बीस्ती स्वयक्ती बस लेकर आए और बच्चे के सब को ले जाने लगे पुलिस प्रशासन ने काफी समझाया की पोस्माटम होना जरूरी है मगर परिजनों ने और गाउं के लोगों ने एकना सुनी और वन्विभाग पर ये आरोप लगाया के वन्विभाग की बहुत बड़ी लापरवाही है कि शापुर जमाल में अभी कुछ दिन पहले एक महिला की भी मरती हो गई थी जिसमें वन्विभाग की लापरवाही देखी जा सकती है वन्विभाग को काफी बार सुचित किया गया था कि गाउं में हमले हो रहे हैं इसका कुछ समधान कीजिए मगर गाउवालों की वन्विभाग ने एक ना सुनी वन्विभाग के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और चैनल को सभी लोग सबस्क्राइब करें फेस्बुक पर देख रहे हो तो फोलो करें